Hello friend, welcome to my channel. लंबी आस्तीन का डिज़ाइन बनाने के लिए हमने आस्तीन की लंबाई 18 इंच ली है और इसकी चौड़ाई एक साइड से साढ़े सात इंच है। कपड़े में हमने पीछे की साइड में ऐसे बकरम चिपकाया है। बकरम की लंबाई सात इंच है और इसकी चौड़ाई हमने साढ़े ग्यारह इंच ली है। बीच में से हम कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और ये देखिए, यहाँ पर लंबाई नाप कर हम टिक लगाएँगे। साढ़े पाँच इंच की लंबाई पे टिक लगाएँगे, फिर चार इंच की चौड़ाई पे टिक लगाएँगे। स्केल की सहायता से इन दोनों टिक को हम लाइन अप करेंगे। ऐसे लाइन अप करने के बाद अब यहाँ कोने की साइड में हल्का सा गोल शेप में तिरछी में ऐसे लाइन अप करेंगे। जिस शेप में हमने लाइन अप किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये देखिए, आस्तीन के कपड़े में हमने यहाँ पर ऐसे कटिंग की है। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए हमें एक छोटा सा कपड़ा लेना है। कपड़े की लंबाई हमने साढ़े पाँच इंच ली है और इसकी चौड़ाई ढाई इंच है। कपड़े को फोल्ड करके यहाँ किनारे की साइड में सुई धागा की मदद से छोटे छोटे पैटर्न में ऐसे टाके लगा लेंगे। अब हमें धागे को टाइटली खींचना है। धागे को ऐसे टाइटली खींचने पे कपड़े के एक साइड में हमारा चूनट बनेगा। तो ये देखिए, अब हम यहाँ से धागे को अच्छे से लॉक कर लेंगे। यहाँ से हम धागे को कट कर लेंगे। इस तरीके से आप फ्लावर का डिज़ाइन इजी स्टेप में तैयार कर सकते हैं। बिल्कुल इसी तरीके से सेम साइज़ का हम छः फ्लावर का डिज़ाइन बना लेंगे। अब जो हमारा आस्तीन का कपड़ा था वो लेंगे। आस्तीन के कपड़े को ओपन करना है और ये देखिए, यहाँ से हमें सारे चुनट वाले डिज़ाइन को ऐसे लगाना है। जिस शेप में हमने कटिंग किया है, बिल्कुल उसी शेप में ये चुनट की डिज़ाइन को ऐसे लगाकर हम सिलाई कर लेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। डिज़ाइन को तैयार करने के लिए उरेबी कटा हुआ हमें एक लंबा सा कपड़ा लेना है, जिसकी चौड़ाई दो इंच है। ये जो हमारा आस्तीन का कपड़ा है, हम इसे उल्टा करेंगे और उरेबी कपड़े को ऐसे फोल्ड करके यहाँ पर लगाएँगे। जिस शेप में हमने डिज़ाइन की कटिंग की है, बिल्कुल उसी शेप में कपड़े को ऐसे लगाकर सिलाई चला लेनी है। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए हमारी ये लाइन कंप्लीट हो चली है। अब हम यहाँ से धागे को कट करेंगे और एक्स्ट्रा कपड़े को भी।
आस्तीन के कपड़े को हमें सीधा करना है और यहाँ से हम इस कपड़े को ऐसे फोल्ड करेंगे और जिस शेप में हमने कपड़े को फोल्ड किया है, बिल्कुल उसी शेप में हमें इसके ऊपर सिलाई चला देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से कपड़े के ऊपर सिलाई चलाते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने चूनट की डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी लगा ली है। अब हम इस डिज़ाइन में डोरी की डिज़ाइन को ऐड करेंगे। तो उसके लिए फ्रेंड, वीडियो के स्टार्टिंग में आस्तीन का कटिंग करते समय ये हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था, तो उसी एक्स्ट्रा कपड़े के हिसाब से हमें कागज़ के ऊपर ऐसे कटिंग करना है। कपड़े के थोड़ी सी दूरी पे हम ऐसे लाइनिंग करेंगे। अब ये देखिए, हमें यहाँ से कागज़ को कट कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने कपड़े से थोड़ा सा बड़े साइज में कागज़ के ऊपर ऐसे कटिंग की है। स्केल की सहायता से चौकोर शेप का पैटर्न देते हुए हमें कागज़ के ऊपर ऐसे लाइन अप कर लेना है। आप जिस पैटर्न में लाइन अप करना चाहती हैं उस पैटर्न में लाइन अप कर सकती हैं। मैंने ये चौकोर शेप का पैटर्न देते हुए कागज़ के ऊपर ऐसे लाइन अप किया है। अब हम एक लंबा सा डोरी लेंगे। सारे लाइन के ऊपर हमें डोरी को ऐसे लगाना है और सिलाई चला लेनी है। अगर आपको डोरी बनाने नहीं आता है तो डोरी बनाने की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दी है, आप वहां पर देख सकती हैं कि आप अपने सलवार सूट से मैचिंग कलर का डोरी घर पे कैसे तैयार कर सकती हैं। तो ये देखिए, एक के बाद एक सारे लाइन के ऊपर हमने डोरी को ऐसे लगाकर सिलाई कर ली है। अब हमें यहाँ से धागे को कट कर लेना है। हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। कागज़ के इस डिज़ाइन को हम उल्टा करेंगे और यहाँ किनारे के साइड से एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने एक्स्ट्रा डोरी को कट कर लिया है। अब हमें डोरी की इस डिज़ाइन को आस्तीन के फ्लावर के डिज़ाइन में यहाँ पर ज्वाइंट करना है। ये देखिए, दोनों डिज़ाइन को परफेक्ट शेप में बैठाते हुए हम सिलाई के स्टार्टिंग यहाँ से करेंगे। अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे को बजाकर आल का ऑप्शन सेलेक्ट करें, जिससे हमारी आने वाली नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने दोनों डिज़ाइन को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे। धागे को कट करने के बाद अब हम इस डिज़ाइन में डोरी के डिज़ाइन को ऐड करेंगे। तो उसके लिए हमें दो लंबा सा डोरी लेना है। डोरी को हम यहाँ पर ऐसे लगाएंगे। ये देखिए, ऐसे लगाकर हम दोनों साइड से डोरी को फोल्ड करेंगे और इसके बीच में सिलाई चलाएंगे। जब आप डोरी की ये वाली डिज़ाइन बनाएंगे तो आपका डिज़ाइन प्रॉपर फिनिशिंग में तैयार होगा, जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं।
तो ये देखिए फ्रेंड, डोरी की इस डिज़ाइन को तैयार करते हुए हमारी ये लाइन कंप्लीट हुई। अब हम यहाँ से धागे को कट कर लेंगे और एक्स्ट्रा डोरी को भी। तो ये देखिए फ्रेंड, हमारा डिज़ाइन ये तैयार हुआ। अब हम इस डिज़ाइन में चौड़ी पट्टी को ऐड करेंगे तो उसके लिए हमें ढाई इंच चौड़ा एक लंबा सा कपड़ा लेना है। यहाँ किनारे की साइड से एक बराबर में कपड़े को कट कर लेंगे। अब ये लंबा वाला जो कपड़ा है इसे हम यहाँ पर लगाएंगे और किनारे की साइड में सीधी सिलाई चला लेंगे। सिलाई चलाने के बाद यहाँ से हमें धागे को और एक्स्ट्रा कपड़े को कट कर लेना है। यहाँ से कपड़े को सीधा करेंगे और ऐसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करने के बाद यहाँ ऊपर की साइड से कपड़े को टाइटली खींचते हुए हमें सीधी सिलाई चलानी है। सिलाई चलाते समय इस बात का ध्यान रखें, ये फोल्ड किया हुआ कपड़ा एक साइज में होना चाहिए, कहीं चौड़ा और कहीं पतला नहीं होना चाहिए। तो ये देखिए फ्रेंड, हमने डिज़ाइन को तैयार कर लिया है। सुई धागा की मदद से डोरी की डिज़ाइन में हम इस तरीके से मोती लगा लेंगे। मोती लगाने के बाद डिज़ाइन के पीछे की साइड से सारे कागज़ को निकाल लेंगे। कागज़ निकालने के बाद ये देखिए हमारा डिज़ाइन कितना प्यारा लग रहा है। तो इसी के साथ फ्रेंड हमारा ये लॉन्ग sleeves का डोरी का डिज़ाइन कंप्लीट हुआ। Thanks for watching.